हेलो गाइस, आज हम काम करेंगे रिंग लाइट पे, RGB रिंग लाइट, जो कि है model W S two eight one two. हम इसको प्रोग्राम करेंगे आर्डिनो के थ्रू और हम इसको कंट्रोल करेंगे E S P zero one chip के थ्रू। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप जो चार पॉइंट्स देख रहे हैं, एक वोल्टेज का, एक ग्राउंड का और एक डाटा पिन। ये हमारा आर्डिनो खुला हुआ है। इसमें जो आप देख रहे हैं प्रोग्राम वो डिस्क्रिप्शन में भी है। सबसे पहले हम लाइब्रेरीज़ में जाएंगे और वहाँ पे जाके हम फाइल को डाउनलोड करेंगे W S two eight one two, जो कि RGB का Driver का काम करेगी। अब हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे कंप्लीट पैकेज को। अब हम लाइब्रेरी डाउनलोड करने के बाद एग्जांपल्स में जाएंगे। एग्जांपल्स में हमारी लाइब्रेरी मिलेगी W S two eight one two. उसके अंदर हमारा एक प्रोग्राम होगा जिसको हम यूज़ करेंगे RGB को कंट्रोल करने के लिए। E S P eight two double six web interface, यही है हमारा कोड फाइल। इसके अंदर हम जाएंगे और जाते ही हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें अपना S S I D and password change करेंगे जो हमारे हॉटस्पॉट का या घर का वाईफाई का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं L E D pin number two है, क्योंकि मैं E S P zero one में G P I O two pin का यूज़ कर रहा हूँ। और एल ई डी काउंट में मैंने सिक्सटीन डाला है क्योंकि हमारे पास RGB L E डीज़ हैं, वो सिक्सटीन क्वांटिटी में है।
ये है हमारी E S P zero one chip जिसे हम कंट्रोल करेंगे वाईफाई के थ्रू। ये सबसे छोटी चिप है कंट्रोलिंग की। इसमें सिर्फ वाईफाई ही आता है, ब्लूटूथ नहीं आता है। और इसके साथ हमारा रहेगा कंट्रोलर, जो कि जो हमारी E S P zero one chip है इसको कंट्रोल करेगा। Driver होगा इसमें सी एस थ्री फोर्टी। जब हम इसको यू एस बी को इंसर्ट करेंगे तो हमने नीचे बटन लगाया हुआ है जो कि शॉर्ट करता है। शॉर्ट होने से क्या प्रोग्राम मोड में चली जाती है E S P zero one chip. चलिए स्टार्ट करते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट इसमें एक चीज़ है, हम इसमें चिप का यूज़ कर रहे हैं, हमें वो देखना है ई एस पी थर्टी टू है या E S P eight two double six. अगर E S P eight two double six है तो हम सारी कमांड्स को ई एस पी थर्टी टू को बंद कर देंगे स्लैश डाल के डबल। वैसे मैं ये प्रोग्राम आपके लिए डिस्क्रिप्शन में भी नीचे डाल दूंगा ताकि आप डायरेक्ट डाउनलोड कर लो for E S P eight two double six. चलो अब अपलोड करते हैं प्रोग्राम को। कोड हमारा E S P zero one में अपलोड हो रहा है। आप देख सकते हैं परसेंटेज, लाइट भी ब्लिंक कर रही है ब्लू वाली। कोड हमारा कम्प्लीटली डाउनलोड हो चुका है। अब हम चेक करेंगे सीरियल मॉनिटर में जाके आईपी एड्रेस, जिसके थ्रू हम एक्सेस करेंगे RGB को कंट्रोल करना। ये देखिए आपके सामने आईपी एड्रेस आ गया है one nine two dot one six eight dot one dot five. अब हम इसी आईपी एड्रेस को पेस्ट करेंगे अपने वेब ब्राउज़र पे। आप देख सकते हैं।
यहाँ पर हमारे सारे कंट्रोल आ गए हैं, जिससे हम किसी भी सीक्वेंस में अपनी RGB को कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए अब कनेक्शन करते हैं E S P zero one का R G B L E D ring के साथ। आप कनेक्शन देखिए, आप देख सकते हैं वाइट वाली जो वायर है वो पॉजिटिव है, ब्लैक वाली हमारी नेगेटिव वायर है और जो वाइट वायर है सेंटर में, जिसको मैंने मार्कर से ब्लू किया है, वो G P I O two pin है। G P I O two pin हमारी डाटा पिन है। एल ई डी रिंग में RGB में आप देख सकते हैं four points, D one, five volt, ground. D one हमारी डाटा पिन से कनेक्ट करेंगे, सेंटर वाली वोल्टेज वोल्टेज से, ग्राउंड ग्राउंड से। चलिए स्टार्ट करते हैं। कनेक्शंस हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, ट्रायल का वक्त आ गया है। अब हम इसको टेस्ट करते हैं। मेरे पास पावर बैंक है जो 5 वोल्ट आउटपुट देता है। वैसे हम इसको मिनिमम 3 वोल्ट से भी ऑपरेट कर सकते हैं। हमारी एलईडी RGB रिंग ऑन हो गई है। अब हम आईपी एड्रेस को डालते हैं और इसको टेस्ट करते हैं। कंट्रोल हम अच्छे से कर पा रहे हैं, आप देख रहे हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोगों के मन में कोई डाउट हो या कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो कमेंट ज़रूर करिए। Thank you.